Hello friends, welcome to LearningStan, learn to know and know to learn. Friends, आज का हमारा टॉपिक रहेगा कि हमारे घरों में जो सिंगल फेज Connection आता है उसमें आपने देखा होगा कि live वायर होता है और Neutral Wire होता है। दो Connection हम लेते हैं, अ, through the transmission line, right. So जो हमारा Neutral Connection होता है, जो हमारे घरों में आता है Neutral Connection, वो एक्चुअली कहाँ से आता है? यानी कि ट्रांसफार्मर से जब आप Connection लेते हो, ट्रांसफार्मर से live और Neutral दोनों वायर आती हैं, तो वो जो वायर होती है उसका Connection क्या ट्रांसफार्मर से होता है या फिर उसका Connection कहीं ऐसे ही ग्राउंड कर दिया जाता है। बहुत लोग ऐसा सोचते हैं कि जो हमारा Neutral Wire होता है, जो ट्रांसमिशन लाइन होती है ना, जो डिस्ट्रीब्यूशन साइड पे जो ट्रांसमिशन लाइन होती है Neutral Wire का, उसको जस्ट ऐसे ही ट्रांसफार्मर के पास ग्राउंड कर दिया जाता है और वही होता है Neutral. ठीक है, तो इस चीज़ को क्लियर करेंगे आज कि क्या उसका Connection किसी ट्रांसफार्मर से होता है या फिर जस्ट एक ग्राउंड वायर की तरह हम उसको ट्रीट कर सकते हैं। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा कि स्टार्टिंग में थोड़ा सा मैं थ्योरेटिकल पार्ट में आपसे डिस्कस करूँगा। थ्योरेटिकल पार्ट इट मीन्स कि जो ट्रांसफार्मर का कंस्ट्रक्शन होगा थोड़ा सा मैं उसके बारे में आपको बताऊंगा। उसके बाद लास्ट में मैं आपको एक वीडियो दिखाऊंगा सो that आप प्रैक्टिकली उस चीज़ को समझ पाओ कि Neutral Wire का Connection कहाँ से होके आता है। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको बेसिक बताने वाला हूँ थ्री फेज ट्रांसफार्मर का। Three phase transformer, three phase transformer में क्या होता है कि जो इसके कोर होते हैं वो शेल टाइप के होते हैं। दो तरह के ट्रांसफार्मर के कोर होते हैं, एक होता है कोर टाइप और दूसरा होता है शेल टाइप। तो कोर टाइप में हम सिंगल फेज ट्रांसफार्मर को फॉर्म करते हैं, राइट। लेकिन जब शेल टाइप होता है उसमें हम थ्री फेज ट्रांसफार्मर की वाइंडिंग करते हैं, राइट। देखो दोनों टाइप में पहले यहाँ पर ड्रॉ कर देता हूँ, दोनों टाइप का जो ट्रांसफार्मर होगा। ये है core type transformer, this is core type transformer, okay. इसमें क्या होगा ना, इससे हम सिंगल फेज ट्रांसफार्मर को फॉर्म करते हैं। इसमें आप एक एच वी वाइंडिंग लगा दो और दूसरी साइड एल वी वाइंडिंग लगा दो।
एच वी और एल वी, राइट। तो ये हो गया core type transformer. It means हम, हमें जब सिंगल फेज ट्रांसफार्मर को फॉर्म करना होता है तो हम कोर टाइप को ही प्रेफर करते हैं, लेकिन जब थ्री फेज ट्रांसफार्मर हमें बनाना होता है तो उसके लिए हम क्या करते हैं, शेल टाइप ट्रांसफार्मर को प्रेफर करते हैं, राइट। देखिए शेल टाइप ट्रांसफार्मर हमारा कैसा होता है, शेल टाइप ट्रांसफार्मर देखो, this is shell type transformer. ये अब इसमें क्या है ना, आपको तीन लिम्ब नजर आ रहे होंगे, मैं इसको डार्क कर देता हूं। ये एक लिम्ब ये है, दूसरा आपका ये है और तीसरा ये है। ये तीन लिम्स हैं, राइट। इन तीनों पर एक एक फेज को वुंड किया जाता है, एक एक फेज वाइंडिंग हम इसमें डालते हैं। थ्री फेज ट्रांसफार्मर है तो तीन फेज होगा। सपोज एक फेज है आर, दूसरा है वाई, तीसरा है बी, आर वाई बी, ये तीनों फेजेस हैं। तो मैं क्या करूंगा, एक फेज को मैं डालूंगा इस पे, दूसरा फेज को डालूंगा इस पे, तीसरा फेज को डालूंगा मैं इस पे। इसलिए हम यहाँ पर शेल टाइप ट्रांसफार्मर यूज करते हैं। This is shell type transformer, okay. अब यहाँ पर हमने क्या करना है, तीनों ही फेज पर, तीनों ही लिम्ब पर एक एक फेज को डालना है। अब एक फेज में दो वाइंडिंग्स होंगी, एक होगी एलवी साइड, एक होगी एचवी साइड, राइट। यानी कि यदि मैं एक लिम्ब को यहाँ से पिक करूं, सपोज इस लिम्ब को मैंने यहाँ से पिक किया है, तो इसके ऊपर मैं कौन-कौन से वाइंडिंग को डालने वाला हूँ। देखो मैंने इस लिम्ब को यहाँ से पिक किया, ये है, राइट। अब इसके ऊपर हमें दो वाइंडिंग्स डालनी है, किसी भी एक फेज का दो वाइंडिंग इसके ऊपर आएगा। सपोज आप अगर इस लिम्ब पे आर फेज डालना चाहते हो तो आर फेज के दो वाइंडिंग्स होंगे, एक होगा एलवी साइड की वाइंडिंग और दूसरी होगी एचवी साइड की वाइंडिंग। अब दो वाइंडिंग हमारे पास है तो कोर के सबसे नजदीक में कौन सी वाइंडिंग रखते हैं, वो होता है एलवी साइड की वाइंडिंग। जो लो वोल्टेज की वाइंडिंग होती है वो कोर के जस्ट बाद होती है। सबसे पहले क्या करते हैं ना, ये देखो, ये हमारा जो कोर है, दिस इज कोर, ओके। इसके बाद क्या करते हैं, इंसुलेशन डालते हैं, राइट। यहां देख लो, कोर के जस्ट बाद इंसुलेशन डालते हैं, एलवी साइड इंसुलेशन। इसको मैं बना देता हूं, दिस इज इंसुलेशन, सर्कुलर टाइप ये हमारा कोर होगा और इसके ऊपर ये हमारा है, ये है इंसुलेशन, राइट। इंसुलेशन हमने डाला है सो दैट हम इसमें एलवी वाइंडिंग डाल सकें। ये कौन सा इंसुलेशन है? ये है एलवी इंसुलेशन, लो वोल्टेज का इंसुलेशन है। ओके, इसके ऊपर क्या करेंगे? इसके ऊपर इंसुलेशन के ऊपर हम डालने वाले हैं एलवी साइड की वाइंडिंग, राइट। सो देखो, अब इसके ऊपर हम डालेंगे एलवी साइड की वाइंडिंग, एलवी साइड की वाइंडिंग इसके ऊपर डालने वाले हैं। इट मीन्स ये हमारा ऐसे जाएगा, ठीक है, ये इसके ऊपर आएगा एलवी साइड की वाइंडिंग, राइट। ये हो गया। अब इस वाइंडिंग के ऊपर एक और इंसुलेशन आएगा, एचवी साइड का इंसुलेशन, राइट। देखो इसके ऊपर आने वाला है अब एचवी साइड का इंसुलेशन। सपोज यहां तक है एचवी साइड का insulation, this is HV side insulation. अब इस साइड भी एचवी साइड का इंसुलेशन हम डाल देते हैं। ये, ये क्या है? ये है HV insulation, HV side का इंसुलेशन है। अब एचवी साइड का जो इंसुलेशन है उसके बाद हम यूज करेंगे एचवी वाइंडिंग, राइट। सो इसके बाद हम इसके ऊपर लगाएंगे एचवी वाइंडिंग। तो यहां पर देख लो ऐसे एचवी वाइंडिंग, यहां पर ओवरलैप हो चुका है, this is HV winding, right. तो इस तरीके से यहाँ पर एक फेज को बनाया जाता है। तो suppose this is one phase, R phase है, राइट। इसी तरीके से तीन यहाँ पर लिम्ब है, शेल टाइप ट्रांसफार्मर में तीन लिम्स हैं, तीनों पर ही एक एक फेज को इसी तरीके से डाला जाता है। अब इसको मैं वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा, प्रैक्टिकली मैं आपको दिखाऊंगा कि इसका जो एडजस्टमेंट होता है वो होता कैसा है, राइट, किस तरीके से इसको कंस्ट्रक्ट किया जाता है वो हम देखेंगे, राइट। अभी हम क्या करने वाले हैं ना कि यहाँ तो आपने देख लिया कि थ्री फेज ट्रांसफार्मर आपको बनाना है तो आप, आपको लेना है शेल टाइप का कोर, राइट, उसके ऊपर आपकी वाइंडिंग्स आएंगी। अब जो वाइंडिंग का Connection होगा उसके बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। सो, इसके लिए डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर को देखिए, क्योंकि हम जो अपने यहाँ सप्लाई लेते हैं वो कहाँ से लेते हैं? डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर से लेते हैं।
डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर। डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर इसकी जो, इसका जो Connection होगा, वाइंडिंग का जो Connection होगा वो होता है डेल्टा स्टार। डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर का क्या होता है? डेल्टा स्टार होता है, यानी कि एचवी साइड जो हाई वोल्टेज साइड होगा वो होगा डेल्टा में कनेक्टेड, और जो लो वोल्टेज साइड होगा वो होगा स्टार में कनेक्टेड, राइट। तो एचवी साइड में डेल्टा, एलवी साइड में स्टार Connection, राइट। इसको हम डिटेल में थोड़ा देखते हैं। देखिए जो आपका डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर है वहाँ से क्या हुआ है ना कि इस ट्रांसफार्मर में तीन वायर्स आई हैं, तीन phase, R phase, Y phase and B phase. R Y B, ये तीनों फेज आए हैं आपके ट्रांसफार्मर के इनपुट के लिए, right. Suppose this is transformer, यहाँ पर आपका ट्रांसफार्मर है ये, और ट्रांसफार्मर के इस साइड यहाँ पर तीन टर्मिनल्स निकले हुए हैं, ओके, ये तीनों टर्मिनल्स हैं। इसके साथ हम क्या करेंगे, जो इनपुट है उसको हम कनेक्ट करेंगे, इन तीनों वायर को यहाँ पर हम इसके साथ कनेक्ट कर देंगे, राइट। ये सपोज दिस इज 11 किलो वोल्ट है, 11 किलो वोल्ट, और ये जो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर है, डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर ये 11 बाय 400 का है, 11 बाय 400, 11 के वी अपॉन 400 लिख लो, 11 के वी बाय 400 वोल्ट, या तो ये लिख लो या फिर 11 किलो वोल्ट बाय 440 वोल्ट लिख लो, ठीक है। ये है हमारा डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर, यानी कि जो एचवी साइड है वहाँ का वोल्टेज है, लाइन वोल्टेज है 11 kilo volt, 11 kilo volt as a input आ रहा है। अब इसके आउटपुट में हमारे 4 टर्मिनल्स नजर आएँगे आपको, आउटपुट साइड में, यानी कि दूसरे साइड में आपको 4 टर्मिनल्स नजर आएँगे। कौन-कौन सा होगा? एक तो होगा आर फेज, दूसरा होगा वाई फेज, तीसरा होगा बी फेज और चौथा टर्मिनल होता है न्यूट्रल। यही टर्मिनल हमारा न्यूट्रल होता है। तो हम क्या करते हैं ना, यहाँ से अब 4 वायर्स को लेके जाते हैं, 4 ट्रांसमिशन लाइंस होती हैं यहाँ पर, राइट। ये एक को कनेक्ट करते हैं आर फेज से, दूसरे को वाई फेज से, तीसरे को बी फेज से और चौथा हमारा होता है न्यूट्रल से कनेक्टेड, राइट। इसको हम इस तरीके से कनेक्ट करते हैं, ओके। अब ये जो हमारा ट्रांसमिशन लाइन है ये हमारे यहाँ पहुँचती है। अब सपोज यहाँ पर एक हाउस है, दिस इज अ हाउस। अब इसको सप्लाई लेना है, ये कौन सा सप्लाई लेगा? सिंगल फेज सप्लाई लेगा, यानी कि जो तीन live वायर हैं आर वाई बी, तीन live वायर हैं, इनमें से किसी भी एक फेज से ये अपने आप को कनेक्ट करेगा। सपोज इसने वाई फेज से Connection ले लिया, तो ये क्या किया, वाई फेज से live वायर के रूप में जो इसके घर का सॉकेट होगा उसमें live वायर में जो Connection आएगा वो हमारा बी फेज से आएगा, ठीक है। और दूसरा ये क्या किया है, जो हमारा Neutral Wire है यहाँ से Connection लिया है, राइट। तो इसके घर में जो सॉकेट होगा, यहाँ पर देख लो, मैं सॉकेट बना देता हूँ। इसके घर का जो सॉकेट होगा ये, इसमें तीन टर्मिनल्स होंगे। एक तो ये हो जाएगा अर्थ के लिए, और ये होगा live के लिए, और ये हो जाएगा Neutral के लिए, राइट। तो जो live वाला जो Connection है वो इसने कहाँ से लिया है, बी फेज से लिया है, और जो Neutral का Connection है वो तो सेम रहेगा, Neutral से ही लेगा। जितने भी यहाँ पर हाउसेस होंगे सारा का सारा Neutral Connection एक ही वायर से आएगा, राइट। हाँ, live Connection सबका अलग-अलग हो सकता है, कोई आर फेज से Connection लिया हो, कोई वाई फेज से Connection लिया हो, कोई बी फेज से Connection लिया हो, ओके। और ये जो डिस्ट्रीब्यूशन होता है कि कितने हाउसेस को आर फेज से कनेक्ट किया जाए, कितने को वाई से, कितने को बी फेज से, वो डिसाइड करते हैं हमारे जो इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड होते हैं वो डिसाइड करते हैं, राइट। अब वो चाहते हैं कि इक्वली डिस्ट्रीब्यूट हो, आर फेज पे जो लोड हो, वाई फेज पे जो लोड हो और बी फेज पे जो लोड हो, ये तीनों लगभग इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन हो, राइट। लेकिन प्रैक्टिकली ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाता है क्यों-, क्योंकि, अ, किसी भी घर में लोड ज़्यादा लगा हुआ हो, किसी घर में लोड कम लगा हुआ हो, इसकी वजह से यहाँ पर जो लोड है वो हमारा बैलेंस लोड नहीं होता है। प्रैक्टिकली कभी भी बैलेंस लोड नहीं होता है, और उसकी वजह से Neutral जो वायर है उसमें करंट भी फ्लो करता है। खैर, इस पे हम बाद में बात करेंगे, किसी दिन हम इस पे भी एक वीडियो बनाएँगे कि Neutral Wire में एक करंट कैसे फ्लो करता है, राइट, क्यों फ्लो करता है, इसका भी हम रीजन देखेंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें आप देख रहे हो कि जो Neutral Wire है, ये Neutral Wire, यहाँ से जो हमारा Connection आता है, जो हमारे घर में जो Neutral Wire का Connection होता है, जो हमारा पॉइंट होता है Neutral पॉइंट, उसको हम कनेक्ट करते हैं इस ट्रांसमिशन लाइन से। और ये जो ट्रांसमिशन लाइन है ये, ये एक्चुअली ट्रांसफार्मर के अंदर से कनेक्ट होके आता है, राइट। हाँ, यहाँ पर बात और है कि जो Neutral है इसको हम ट्रांसफार्मर के पास इसको ग्राउंड भी करते हैं। जो Neutral Wire है उसको हम ट्रांसफार्मर के पास ग्राउंड भी करते हैं, लेकिन ग्राउंड करने का जो रीज़न है वो अलग है। ग्राउंड हम इसलिए करते हैं सो that floating neutral का केस यहाँ पर जनरेट ना हो। इसकी वजह से हम क्या करते हैं, जो, जो ट्रांसफार्मर का Neutral होता है वहाँ पर हम जहाँ पर ट्रांसफार्मर को इंस्टॉल किया जाता है वहीं पर हम उसको ग्राउंड भी करते हैं, ग्राउंड के साथ भी उसको हम कनेक्ट करते हैं। लेकिन इसका ये बिल्कुल मतलब नहीं है कि आप क्या करो, आप इस, आप ये समझो कि जो Neutral Wire है उसका ट्रांसफार्मर से कोई Connection नहीं है और ट्रांसफार्मर और जो Neutral Wire है उसको हम कहीं भी ग्राउंड कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। अगर आप ऐसा करते हो तो फिर बहुत डिस्टरबेंस क्रिएट होगा यहाँ पर हमारे पावर सिस्टम में। इसके ऊपर भी मैं कभी वीडियो बनाऊंगा कि Neutral Wire अगर टूट जाए, सपोज इसका जो Connection है वो कहाँ है, डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर के अंदर से इसका Connection है, राइट। अगर वो अंदर से Connection इसका टूट जाए तो फिर क्या होगा, तो किस तरीके के वोल्टेजेस आएंगे, हमारे न्यूट्रल में भी वोल्टेज आएगा फिर, राइट। जो अभी आप सेफली देख लेते हो कि उसमें जीरो वोल्ट है, है ना, जीरो वोल्ट आप देख लेते हो, लेकिन अगर यहाँ पर न्यूट्रल टूट जाए तो वहां पर जीरो वोल्ट नहीं होगा। फिर अगर आप उसको टच करोगे तो फिर गए, राइट। अभी तो ऐसा है कि Neutral Wire को अगर आप टच करते हो तो फिर आपको शॉक नहीं लगता है, है ना। लेकिन अगर किस्मत ऐसी खराब हो कि Neutral Wire अगर वहां से टूट गया हो, ट्रांसफार्मर से जहां से Connection है वहां से टूट गया हो, उसके बाद अगर आप Neutral Wire को छुए तो फिर गए, ऐसा है। तो खैर इस पे भी हम किसी दिन वीडियो बनाएंगे। आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि Neutral Wire का Connection कहाँ से आ रहा है, तो ट्रांसफार्मर के अंदर से आ रहा है। अब हम अंदर को देखेंगे। अब थोड़ा सा इस ट्रांसफार्मर को खोलते हैं, खोलने के बाद देखते हैं कि अंदर में इसका Connection कैसे होगा। ठीक है, देखो यहाँ देखो, अब मैंने बताया कि जो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर है वो होगा डेल्टा स्टार में, डेल्टा स्टार में, राइट। डेल्टा में होगा तो तीन फेज हैं, तीनों फेज हमारे डेल्टा में कनेक्टेड होंगे। एक फेज ये है, दूसरा फेज ये है और तीसरा फेज हमारा ये है। ये तीनों फेज हैं जो कि डेल्टा में कनेक्टेड है। Suppose this is R phase, this is Y phase and this one is B phase. R Y B, ये तीनों फेजेस हैं। अब ये तीनों डेल्टा में कनेक्टेड है, ऑब्वियस सी बात है। और यहां पर होगा तीन फेज जो कि स्टार में कनेक्टेड होंगे, लाइक दिस। ये तीनों फेज स्टार में कनेक्टेड होंगे ऐसे ये। तो यहां पर मैंने क्या किया ना, ये ट्रांसफार्मर का जो इंटरनल पार्ट है उसको मैंने ड्रॉ किया। This is internal part of transformer, जो अंदर की वाइंडिंग्स हैं उसको मैंने यहां पर दिखाया है। दिस इज ट्रांसफार्मर, इसको मैं एक बॉक्स में बंद कर देता हूं। This is three phase distribution transformer, distribution transformer, right. ये इसका Connection क्या है, डेल्टा स्टार, राइट। ये देखो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर है, यानी कि इसको आप स्टेप डाउन भी लिख सकते हो, लिख दो स्टेप डाउन ट्रांसफार्मर है ये, यानी कि वोल्टेज को स्टेप डाउन करेगा। यहाँ पर जो इनपुट साइड है वो कितना है, वो है 11 किलो वोल्ट, राइट। इस साइड कितना वोल्टेज है, इस साइड आप चाहे 440 वोल्ट लिख दो, 440 वोल्ट, राइट, ये है। यानी कि यहाँ का जो लाइन वोल्टेज होगा आर वाई बी, यहाँ जो लाइन वोल्टेज है वो है 11 किलो वोल्ट। अब इस साइड जो लाइन वोल्टेज है आर वाई बी, ये है 440 वोल्ट। अब इसके साथ साथ एक Neutral Wire भी आपको मिलेगा, यहाँ से Neutral Wire आपको यहाँ भी मिलेगा, ये है न्यूट्रल, दिस इज न्यूट्रल। अब ट्रांसफार्मर के अंदर से न्यूट्रल आया है और इसको मैंने यहाँ पर दिखाया है, दिस इज न्यूट्रल, राइट। अब यही जो फोर वायर्स हैं ये आगे प्रोसीड होती हैं, राइट, क्योंकि हमें Connection कहाँ से लेना है, एलवी साइड से लेना है। ये हमारा लो वोल्टेज साइड है ना, लो वोल्टेज साइड से हम Connection लेते हैं। अब ये है एचवी साइड, तो आप देखोगे कि ट्रांसफार्मर के एचवी साइड ओनली थ्री वायर्स आते हैं, लेकिन एलवी साइड फोर वायर्स जाती हैं, ओके। अब यहाँ पर मैं क्या करता हूँ ना कि जो न्यूट्रल है, न्यूट्रल को आपने ट्रांसफार्मर से बाहर निकाला, कनेक्ट किया है, उसके बाद जहां पर ट्रांसफार्मर इंस्टॉल्ड है वहीं पर क्या करते हो, इस न्यूट्रल को आप क्या करते हो, यहाँ से ग्राउंड कर देते हो, इसको आपने यहीं पर अर्थ कर दिया, this is neutral grounded, okay. अब क्या करते हैं ना कि इसके अंदर के पार्ट को थोड़ा सा देखते हैं कि जो, जो हमारी वाइंडिंग्स है वो स्टार में कैसे कनेक्टेड है, राइट। देखो वाइंडिंग्स को हम देख लेते हैं कि ये स्टार में कनेक्टेड कैसे है। देखो मैंने आपको बताया कि शेल टाइप ट्रांसफार्मर है, तीन लिम्स होंगे और तीन वाइंडिंग्स होंगे। मैं सिर्फ और सिर्फ अभी एलवी साइड की बात कर रहा हूँ। कौन सी side? LV side, low voltage side. Low voltage side connection कैसा है? स्टार Connection है, स्टार Connection है। यहां पर तीन फेज हैं, तो मैं क्या करता हूं, तीनों फेज को मैं यहां पर दिखाता हूं। Suppose this is one phase winding, okay, ये है हमारा दूसरे फेज की वाइंडिंग और ये है तीसरे फेज की वाइंडिंग, ओके। ये शेल टाइप ट्रांसफार्मर के जो लिम्स हैं उसके ऊपर इसको वुंड किया गया है इन तीनों फेजेस को, okay. Suppose this is R phase, this is Y phase and this one is B phase. R Y B ये तीनों फेजेस हैं एलवी साइड के हैं, ओके। अब देखो एलवी साइड में हमें कैसा Connection चाहिए, एलवी साइड में हमें चाहिए स्टार Connection. तो क्या करना होगा, स्टार Connection के लिए क्या करना होगा, स्टार Connection के लिए इन तीनों वायर को क्या करोगे आप, जो आर फ़ेज़ का एक एंड है, वाई फ़ेज़ का जो एक एंड है और बी फ़ेज़ का जो एक एंड है, इन तीनों को आप बाहर निकालोगे और बाहर निकाल के इन तीनों को कनेक्ट कर दोगे ऐसे। ये अब इसका जो Connection होगा ये हो जाएगा न्यूट्रल पॉइंट, राइट। ये बन गया न्यूट्रल। अब इस न्यूट्रल से, इस न्यूट्रल से आप क्या करते हो, एक वायर को आप बाहर निकाल लेते हो। ये हो गया Neutral Wire, Neutral Wire है। अब यहीं पर जो ट्रांसफार्मर का जो टैंक है, टैंक से बाहर जैसे ही न्यूट्रल का Connection आया, उसके बाद यहाँ पर आप क्या करते हो, इसको ग्राउंड भी कर देते हो, दिस इज ग्राउंडेड. उसके बाद इसके Connection को हम ट्रांसमिशन लाइन के साथ अटैच कर देते हैं। यहाँ से जाएगा हमारा ट्रांसमिशन लाइन Neutral Wire का, ठीक है। उसके बाद यहाँ से देखो, ये जो आर फ़ेज़ है, आर फ़ेज़ से इसका Connection लेते हो और आर फ़ेज़ का जो ट्रांसमिशन लाइन है उसके साथ आप इसको कनेक्ट कर देते हो, R phase transmission line. Y phase से Connection लेते हो, इसको ट्रांसफार्मर के टैंक से बाहर निकालते हो, वाई फेज ट्रांसमिशन लाइन, और बी फ़ेज़ का Connection लेते हो, टैंक से बाहर निकालते हो, बी फ़ेज़ का ट्रांसमिशन लाइन होता है उसके साथ आप इसको कनेक्ट करते हो, ठीक है। तो ओवरऑल आपको क्या नजर आ रहा है यहाँ पर, आपको नजर आ रहा है कि कितने वायर्स हैं, फोर वायर्स हैं, राइट। यहाँ पर मैं टैंक को दिखा दूं कि यह है ट्रांसफार्मर का टैंक, ठीक है, दिस इज टैंक, ये है ट्रांसफार्मर का टैंक, राइट। टैंक के बाहर आपको नजर आ रहा है एक ये फेज, एक ये फेज, एक ये फेज, तीन फेज हो गए और एक न्यूट्रल हो गया, राइट। ऐसे हमारा Connection होता है। ओके, आई होप थ्योरी आपको समझ में आ गई होगी। अब हम थोड़ा सा प्रैक्टिकल देख लेते हैं, राइट। देखिएगा इस वीडियो को, देखिएगा आप ध्यान से। यहां पर स्टार्टिंग में आपको यहां पर देखो, वेट अ सेकंड, यहां पर देखो, इसको बोलते हैं बुशिंग्स। ये जो इंसुलेटर है इसको हम बुशिंग्स बोलते हैं। और इंसुलेटर आप देखो यहाँ पर बहुत ही हैवी इंसुलेटर है, थिक है, राइट, क्योंकि ये एचवी साइड का इंसुलेटर है। ओके, जब वोल्टेजेस हाई हो तो वहां पर जो इंसुलेटर लगाया जाता है वो हमारा थिकर इंसुलेटर होता है। ओके, इस साइड देखोगे कि आपको तीन कनेक्शंस नजर आ रहे हैं, ओनली थ्री, राइट। एक ये है, एक ये है और एक ये है, तीन कनेक्शंस हैं, राइट। यानी कि यहाँ पर इस ट्रांसफार्मर के लिए जो इनपुट आएगा ना, ट्रांसफार्मर के लिए जो इनपुट आएगा देखो इनपुट आएगा तो आर फ़ेज़ का इनपुट यहाँ पर आएगा, है ना, इसको कनेक्ट करेंगे, वाई फ़ेज़ इसके साथ कनेक्ट करेंगे और बी फ़ेज़ हम इसके साथ कनेक्ट करेंगे। ओके, आर वाई बी, ये तीनों फ़ेज़ का जो Connection है वो हमारा ऐसा होगा। देखो आर वाई बी, इन तीनों फ़ेज़ का Connection इसके साथ होगा। ये तीनों है एच वी साइड के, क्या है ये, हाई वोल्टेज साइड है। ओके, यहाँ से ट्रांसफार्मर में इनपुट आया है। उसके बाद दूसरी साइड देखेंगे जो हमारा एल वी साइड होगा। इसके बाद एल वी साइड हम देखते हैं कि एल वी साइड में आपको फोर कनेक्शंस नजर आएँगे और उसके जो बुशिंग्स होंगे वो हमारे स्मॉल होंगे। बुशिंग्स करने का मतलब जो उसका इंसुलेटर होगा वो बहुत ही स्मॉल होगा। जो एच वी साइड के इंसुलेटर आपको नजर आ रहे हैं वो कितने कितने थिकर आ रहे हैं, है ना। अब यहाँ पर देखो ये है हमारे फोर कनेक्शंस हैं। ओके, ये फोर कनेक्शंस हैं और ये चारों के चारों जो Connection हैं ये हैं एल वी साइड के, इसलिए यहाँ का जो इंसुलेटर है, इंसुलेटर पर आप ध्यान दो कि कितना स्मॉल सा इंसुलेटर है, राइट। इसको एक बार मैं पॉज करके दिखाता हूँ आपको। देखो यहाँ पर देखो, this is R phase, this is Y phase, this is B phase, R Y B, ये तीनों फेज हो गए हमारे आउटपुट के लिए, यानी कि सेकेंडरी साइड के। आप यहाँ पर ध्यान से देखो, यहाँ पर लिखा हुआ है टू यू, है ना, टू यू. यहाँ पर जो हमारे ट्रांसफार्मर होते हैं, जो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर होता है, उसमें जो रिप्रेजेंटेशन किया जाता है फेज का वो यू वी डब्ल्यू के फॉर्म में किया जाता है। U means R phase, V means Y phase और डब्ल्यू मीन्स बी फेज, ठीक है। तो आर वाई बी इस तरीके से इसको लिखा जाता है यू वी डब्ल्यू, राइट। यहाँ पर टू क्यों लिखा हुआ है, क्योंकि ये सेकेंडरी साइड है, राइट, ये सेकेंडरी साइड है ना, secondary side of the transformer. Okay, तो यहाँ पर टू लिखा हुआ है, तो टू you, to we और टू डब्ल्यू, यानी कि R phase, Y phase, B phase, ये तीनों स्टार के Connection हैं। जो मैंने अभी आपको डायग्राम में दिखाया था, स्टार Connection में जो तीन फेजेस बने थे और एक न्यूट्रल पॉइंट बना था, तो ये न्यूट्रल पॉइंट को कनेक्ट किया गया है इसके साथ, राइट। तो टोटल फोर Connection हमारे ट्रांसफार्मर के बाहर आए हैं। अब हमें क्या करना है, जो जो हमारे ट्रांसमिशन लाइंस हैं, तीन फेज वाले जो ट्रांसमिशन लाइंस हैं, उसमें एक फेज आप इसके साथ कनेक्ट करोगे ऐसे, दूसरा फेज को आप इसके साथ कनेक्ट कर दोगे और जो तीसरा फेज है उसको आप इसके साथ कनेक्ट कर दोगे। ये तीन फेज तो आपने कनेक्ट कर दिया। उसके बाद जो न्यूट्रल है, न्यूट्रल को आप इसके साथ कनेक्ट करोगे, ओके, न्यूट्रल को इसके साथ कनेक्ट करोगे। साथ ही यहीं पर ये जो ट्रांसफार्मर का जो आउटसाइड वाला पार्ट है, यहीं पर आप क्या करोगे, इस न्यूट्रल को ग्राउंड भी कर दोगे, इसको आप ग्राउंड भी करोगे यहीं पर, राइट। उसके बाद एक ट्रांसमिशन लाइन यहां से ले जाओ, ओके। तो ये है इसका ओवरऑल डिटेल, राइट। देखिए अब जिस तरीके से यहाँ पर टू you, to we और टू डब्ल्यू लिखा हुआ था, उसी तरीके से जो प्राइमरी साइड है वहाँ पर होगा one U, one V and one W. अब देखो ये ट्रांसफार्मर का इंटरनल पार्ट है, मेंटेनेंस के लिए आया हुआ है, ये इंटरनल पार्ट है। ट्रांसफार्मर के टैंक से इसको निकाला गया है। अब इसके कोर को देखो, मैंने आपको क्या बताया था कि शेल टाइप का कोर होता है। यहाँ पर ध्यान से देखो किस टाइप का कोर है, शेल टाइप का कोर है। अब ये जो इसके लैमिनेशंस हैं ये सिलिकॉन स्टील के बने हुए होते हैं, सीआरजीओ मटेरियल है, cold rolled grain oriented material होता है, सिलिकॉन स्टील होता है, ये सिलिकॉन स्टील का ये बना होता है और बहुत ही पॉइंट थ्री फाइव एम के थिकनेस से बना हुआ होता है ये, राइट। देखो, और इसको स्टैकिंग के फॉर्म में रखा जाता है, उससे हम बनाते हैं शेल टाइप का कोर। अब देखो इस शेल टाइप के कोर में तीन लिम्स हैं, राइट, तीन लिम्स हैं और हर एक लिम्ब पर एक एक फेज को डाला गया है। एक फेज हमारा यहाँ पर ये है, ये है R phase, this is Y phase and this one is B phase, okay. ये तीनों फेजेस हैं। यहाँ देखो, this is R phase, this is Y phase and this one is B phase, ये तीनों फेज हैं। अब एक फेज के अंदर आपको एक वाइंडिंग नजर आ रहा है, लेकिन इसके अंदर भी एक वाइंडिंग है, जो आपको बाहर वाला वाइंडिंग नजर आ रहा है वो हमारा क्या है, एचवी साइड की वाइंडिंग्स हैं। क्योंकि जो शेल टाइप के ट्रांसफार्मर होते हैं, मैंने आपको डायग्राम ड्रॉ करके बताया था कि जो हमारा कोर होता है, जो लिम्स होते हैं, लिम्स के जस्ट बाद क्या होते हैं, इंसुलेशन हम डालते हैं, एलवी साइड के लिए इंसुलेशन, उसके ऊपर एलवी वाइंडिंग डालते हैं, उसके बाद एचवी साइड का इंसुलेशन डालते हैं, उसके ऊपर एचवी साइड की वाइंडिंग डालते हैं। तो ये जो भी तीन वाइंडिंग्स आपको नजर आ रहे हैं, ये तीनों एचवी साइड की वाइंडिंग्स हैं, राइट। और जो एलवी साइड की वाइंडिंग्स है वो इसके अंदर है, वो आपको नजर नहीं आ रहा, ओके। आगे वीडियो में आपको दिख-, दिखाई देगा कि जो अंदर की वाइंडिंग है एलवी साइड की वो कैसी है। यहाँ पर देखिए एक चीज, यहाँ पर आप ध्यान से देखो कि यहाँ पर देखो आपको एक ये वायर नजर आ रहा है, ये, ये क्या है, दिस इज आर फेज का, आर फेज का एक Connection है, और एक वायर आपको ये नजर आ रहा है, ये है वाई फेज का, और एक वायर आपको ये नजर आ रहा है, this is B phase wire, right. ये तीनों जो वायर हैं, ये तीनों जो Connection है, ये डेल्टा के Connection है। मैंने आपको बताया था कि एचवी साइड में डेल्टा Connection होता है। अब जो डेल्टा Connection होगा वहाँ से सिर्फ और सिर्फ तीन वायर्स आते हैं बाहर, तो जो ट्रांसफार्मर के अंदर का तीन वायर होगा उसको हम क्या करेंगे, यहाँ से बाहर निकालेंगे और बुशिंग्स के साथ अटैच करेंगे। अब वहाँ से जो हमारी तीन ट्रांसमिशन लाइन होगी, इनपुट साइड आने वाली, प्राइमरी साइड आने वाली, वो हमारे इन्हीं तीनों से कनेक्ट होगा।
ओके, उसके बाद इसके अंदर देखो, यहाँ पर नजर आ रहा होगा कि दिस इज वाइंडिंग। ओके, इसके अंदर ये जो वाइंडिंग है ये, ये हमारी एलवी साइड की वाइंडिंग है, राइट। ये क्या है, एलवी साइड की वाइंडिंग है, और ये हमारी एचवी साइड की वाइंडिंग है। ओके, इसको थोड़ा सा और, और इसको नजदीक से देख लेते हैं। वेट अ सेकंड, देखो अब देखो ये क्या है, दिस इज कोर, है ना, कोर है ना ये, this is core, right. Core के बाद देखो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा सा गैप आपको नजर आ रहा है। ये सब एक तो इंसुलेशन डाले गए हैं, इंसुलेशन के बावजूद भी इसमें क्या है, गैप है, और वो गैप इसलिए है सो that जो ट्रांसफार्मर का ऑयल है वो इसके अंदर आ जाए। जब इस बॉडी को, जब इस होल ट्रांसफार्मर की बॉडी को यदि जब हम टैंक में डालेंगे तो ये जो गैप है, गैप के अंदर क्या आएगा, ऑयल आएगा। और ऑयल का दो फंक्शन होता है, एक तो कूलिंग का काम करता है और दूसरा क्या करता है, इंसुलेशन का काम करता है, राइट। तो यहाँ पर वो ऑयल आ जाएगा जो कि इंसुलेशन का काम करेगा। अब देखो कोर के बाद इंसुलेशन, इंसुलेशन के बाद ये जो वाइंडिंग है, ये, ये जो वाइंडिंग है ये एलवी साइड की वाइंडिंग है, एलवी साइड की वाइंडिंग है। अब ये जो एलवी साइड की वाइंडिंग है इसको स्टार में कनेक्ट करना है, ठीक है। तो स्टार में जो Connection है उस, उसको मैं बाद में दिखाऊंगा। अभी देख लो एलवी साइड की वाइंडिंग है। एलवी साइड की वाइंडिंग के बाद यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा दिस इज इंसुलेशन. उसके बाद यहाँ भी आपको गैप नजर आ रहा होगा, ये देखो ये कंप्लीट गैप है। गैप इसलिए है सो that इसके अंदर ट्रांसफार्मर का ऑयल आए, तो ऑयल आएगा तो वो क्या करेगा, वो इंसुलेशन का काम करेगा। तो एलवी साइड के वाइंडिंग के बाद इंसुलेशन आ गया, इंसुलेशन के बाद ये, ये जो वाइंडिंग है ये क्या है, ये हमारी एचवी साइड की वाइंडिंग है। आप यहाँ से देख भी सकते हो कि जो एलवी साइड की वाइंडिंग्स है वो पतली है, जो एचवी साइड की वाइंडिंग्स है वो मोटी है। क्यों? क्योंकि एचवी साइड में नंबर ऑफ टर्न्स हमें चाहिए बहुत ज़्यादा, है ना। अगर 11 किलो वोल्ट बाय 440 वोल्ट का ट्रांसफार्मर है तो आप यहाँ से टर्न्स रेशियो देख सकते हो, है ना, कि कितने नंबर ऑफ, जितने number of turns LV side में होंगे उसके, उसके कितने टाइम्स ज़्यादा नंबर ऑफ टर्न्स हमें एचवी साइड में डालने पड़ेंगे। सो, जो एचवी साइड की वाइंडिंग्स है वो हमारी मोटी वाइंडिंग है। ओके, आगे देखिए, इसको ध्यान से देखिए, आपको याद हो जाएगा, उसके बाद कोई डाउट नहीं रहेगा आपके मन में।
अब आप यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ यदि आप ध्यान से देखो कि यहाँ से एक ये वायर है, एक ये वायर है, ये दोनों वायर निकली हुई है। इसको आप ध्यान से इसका Connection देखो कि इसका Connection कहाँ से है। ट्रांसफार्मर के जो अंदर वाली वाइंडिंग है, यानी कि लो वोल्टेज साइड की वाइंडिंग है, ये दोनों Connection वहाँ से है, एलवी साइड से ये दोनों वायर निकली है। ओके, अब एक वायर निकल के क्या किया है ना, एक ये जो वायर निकला है ये न्यूट्रल को फॉर्म कर रहा है, एक यहाँ से ये वायर निकला है, ये न्यूट्रल बनाएगा इसे। ओके, अब एक यहाँ से वायर आया है, ये तीनों जो वायर आए हैं ये तीनों एक साथ कनेक्ट हो गए हैं लाइक this. इन तीनों का Connection ऐसे हो गया है, ये तीनों एक एक के साथ, मतलब तीनों एक साथ कनेक्ट हुए हैं और तीनों एक साथ कनेक्ट हुए तो ये क्या बन गया, न्यूट्रल बन गया। अब इसी न्यूट्रल को हम क्या करते हैं ना, इस वायर के थ्रू हम यहाँ से जो बुशिंग्स हैं उसके साथ कनेक्ट कर देते हैं, यानी कि जो हमारे ट्रांसफार्मर की बॉडी है उसके बाहर हम निकालते हैं इस वायर को, ये ये जो हमारा Neutral Wire आया है ना इसको। अब ये क्या है, ये तीनों के साथ कनेक्टेड है, ये ये तीनों Connection किसका है, एलवी साइड वाइंडिंग का है। ओके, तो ये तो न्यूट्रल का Connection हो गया। इसके अलावा तीन फेजेस भी बनेंगे, राइट। तो देखिए एक वायर ये है, एक ये है ना, ये वायर, ये suppose this is R phase wire, एक वायर हमारा ये है वाई फेज, एंड एक वायर हमारा ये है B phase, R Y B, ये तीनों फेज हो गया है ना। तो तीन फेज हो गए और एक न्यूट्रल हो गए। इसका Connection आप ध्यान से देख लो कि कैसे है। ओके, आगे देखिए, ये वायर देखो, ये ये जो वायर है ये क्या है, ये एचवी साइड के वायर है। जो तीनों वाइंडिंग्स थी उसका जो आउटर वाला लेयर था, आउटर वाला जो वाइंडिंग था वो क्या था, एचवी साइड का वाइंडिंग था। अब इसी एचवी साइड वाइंडिंग से इन तीनों से तीन वायर कनेक्ट होके आएँगे, तो इसमें ये हमारे बी फेज के वाइंडिंग है। इसी तरीके से वाई फेज का होगा और फिर आर फेज का होगा, ठीक है। आगे देखो, यहाँ पर देखो आपको क्लियरली विजिबल हो रहा होगा ये चीजें, इसका Connection, ये जो Connection है न्यूट्रल पॉइंट का Connection है, एलवी साइड की ये तीनों वाइंडिंग्स हमने बाहर निकाले हैं और इस, इन तीनों को कनेक्ट कर दिया सो दैट ये बन गया न्यूट्रल। अब इसी न्यूट्रल को हमने क्या किया है, यहाँ से हम बाहर निकाल लिए, दिस इज neutral, okay, यहाँ से हमने बाहर ले लिया। उसके बाद तीन और वायर्स हैं, एक ये है आर फेज, एक ये है वाई फेज और एक ये है, ये बी फेज, राइट। इसको आप ध्यान से देख लो। आई होप आपको ये सारी चीजें क्लियर हो गई होंगी, right. So thank you so much and bye bye.